नमस्कार बच्चों। बच्चों, उम्मीद है आप खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो बच्चों, हम औरतों ने बदली दुनिया ये अध्याय कर रहे हैं। इसका एक भाग हम पहले कर चुके हैं और इसका अगला भाग और अंतिम भाग अब हम करने जा रहे हैं। इस भाग में हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि वर्तमान काल में जो शिक्षा और विद्यालय है उनकी क्या स्थिति है और महिला जो आंदोलन है उनके बारे में हम थोड़ी चर्चा करेंगे और साथ में अंत में इसके प्रश्न उत्तर करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम वर्तमान में जो शिक्षा और विद्यालय है उसकी क्या स्थिति है उसके बारे में थोड़ा सा जानें। बच्चों, आजकल आप देखते हैं कि बहुत बड़ी संख्या में बच्चे विद्यालय जाते हैं, स्कूल जाते हैं, जिसमें छात्र और छात्राएं दोनों ही होते हैं। पर शायद आपने एक बात नोट की होगी, कई जगह पे तो नहीं है लेकिन कई जगह पे है। क्या बात? कि जब हम छात्र और छात्राओं की संख्या का अनुपात देखते हैं तो ये पाते हैं कि छात्राओं की तुलना में छात्र विद्यालय में अधिक जाते हैं, जबकि छात्राएं कम जाती हैं। बच्चों, आपको पता ही है कि भारत में हर 10 वर्ष के बाद जनगणना होती है। जनगणना आप समझ रहे हैं ना क्या होता है? जनों की गणना, जन यानी व्यक्ति। तो भारत में हर 10 साल के बाद जनों की गणना होती है, जिसमें ये देखा जाता है कि कितने पुरुष हैं, कितनी महिलाएं हैं, कितने बच्चे हैं, कितने वृद्ध हैं, और साथ-साथ ये भी देखा जाता है कि ये जो जन हैं वो कितने पढ़े लिखे हैं, वो कौन-कौन से काम करते हैं। इस प्रकार की कई तरह की जानकारी इस जनगणना में ली जाती है। भारत में हर 10 वर्ष के बाद जनगणना की जाती है। अगर देखा जाए इतिहास में तो अंग्रेजों के समय से ही भारत में जनगणना का काम शुरू हो गया था। 1872 में पहली बार जनगणना की गई थी, लेकिन बाद में अठारह से हर 10 साल के बाद जनगणना की जाती है। जैसे अठारह में हुई, उसके हर 10 साल बाद यानी उन्नीस सौ इक्यानवे में, फिर 2001 में, इस प्रकार। तो बच्चों, भारत में पहली जनगणना अंग्रेजों के समय में अठारह से शुरू हुई है। फिर अठारह से हर 10 वर्ष के बाद जनगणना यहाँ पर की जाती है। अठारह के बाद अठारह सौ इक्यानवे, फिर 1901, इस प्रकार हर 10 साल के बाद जनगणना के आंकड़े एकत्रित किए जाते हैं। अंतिम जो पिछली जनगणना हुई अभी तक वो 2011 की हुई है और अब 2021 में नई जनगणना के लिए आंकड़े एकत्रित किए जाएंगे। हम इन्हीं आंकड़ों को आधार मान करके पिछली जो जनगणनाएं हुई हैं उन्हीं के आधार पर ये जानने का प्रयास करते हैं अब कि किस जनगणना के अनुसार कितने पुरुष या लड़के या कितनी स्त्रियां और लड़कियां स्कूल में जाते थे या पढ़े लिखे थे। 1961 की जनगणना के अनुसार पुरुष या लड़के लगभग 40 प्रतिशत पढ़े लिखे थे, जबकि लड़कियां केवल 15 प्रतिशत पढ़ी लिखी थी। जब हम ये आंकड़ा लेते हैं तब हम सात वर्ष या उससे ऊपर वाले जो लोग होते हैं उनका आंकड़ा लेते हैं। ये तो हमने 1961 की बात की कि जहां पर पुरुष या लड़के 40 प्रतिशत पढ़े लिखे थे और जबकि लड़कियां केवल 15 प्रतिशत। लेकिन अगर हम सबसे अंतिम जो जनगणना 2011 में हुई उसकी बात करें तो ये आंकड़ा लड़के और पुरुषों के लिए बयासी प्रतिशत था और स्त्रियों और लड़कियों के लिए पैंसठ प्रतिशत है। तो ये आंकड़ा क्या बताता है, हम इससे क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं? हम देख रहे हैं कि दोनों की संख्या बड़ी है, पुरुषों और लड़कों का जो अनुपात है वो भी बड़ा है, लड़कियां और जो महिलाओं का अनुपात है वो भी बड़ा है। पर हम एक चीज और देख रहे हैं कि लड़कियों की जो संख्या है वो कम है। अब 2011 की जनगणना में क्या है, जो पुरुष या लड़के हैं वो बयासी प्रतिशत हैं, जबकि महिलाएं और स्त्रियां केवल पैंसठ प्रतिशत हैं। अब हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि वह कौन सा वर्ग है जो बीच में ही शिक्षा के अलग-अलग स्तर पर अपनी पढ़ाई बीच में छोड़ देता है या विद्यालय को छोड़ देता है, ड्रॉप आउट बन जाता है। नीचे दी गई तालिका में विभिन्न वर्गों के उन लड़कों व लड़कियों का प्रतिशत दर्शाया गया है जो बीच में ही विद्यालय छोड़ देते हैं। आप चित्र में ये तालिका देख रहे हैं। यहाँ पर सबसे पहले तालिका में दिया गया है स्कूल का स्तर, यानी बच्चे किस स्तर पर पढ़ रहे हैं।
पहले में है प्राथमिक कक्षा एक से पाँच, फिर है माध्यमिक कक्षा कक्षा छः से आठ, फिर है उच्च माध्यमिक कक्षा नौ से दस। अब दूसरे कॉलम में क्या है? सब लड़के, यानी जो लड़के हैं, सब लड़के, जितने भी लड़के हैं उन सबको हम लेकर चल रहे हैं। अब हम देख रहे हैं कि प्राथमिक कक्षा एक से पाँच में जो लड़कों का प्रतिशत है, सब लड़कों का, वो चौंतीस प्रतिशत है, यानी चौंतीस प्रतिशत लड़के स्कूल छोड़ देते हैं प्राथमिक स्तर पर, और माध्यमिक स्तर पर बावन प्रतिशत और उच्च माध्यमिक स्तर पर इकसठ प्रतिशत लड़के विद्यालय बीच में छोड़ देते हैं। यानी देखने में आ रहा है कि उच्च माध्यमिक स्तर पर जैसे जैसे बच्चे ज़्यादा ऊंची क्लास में जाते हैं, वो धीरे धीरे स्कूल छोड़ना शुरू कर देते हैं। लेकिन एक आगे की जब हम बात करते हैं, आगे एक अनुसूचित जाति के लड़के और अनुसूचित जनजाति के लड़कों की बात की गई है। इसमें हम क्या देखते हैं कि प्राथमिक स्तर पर अनुसूचित जाति के सैंतीस प्रतिशत लड़के स्कूल छोड़ देते हैं और माध्यमिक स्तर पर सत्तावन प्रतिशत और उच्च माध्यमिक स्तर पर इकहत्तर प्रतिशत, जबकि अनुसूचित जनजाति के जो लड़के हैं वो प्राथमिक स्तर पर उनचास प्रतिशत, माध्यमिक स्तर पर उनहत्तर प्रतिशत और उच्च माध्यमिक स्तर पर अठहत्तर प्रतिशत लड़के स्कूल छोड़ देते हैं। यानी हम देख रहे हैं कि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के जो लड़के हैं वो बड़ी संख्या में उच्च शिक्षा या जैसे जैसे ऊंची क्लास में जाते हैं वो धीरे धीरे स्कूल छोड़ना शुरू कर देते हैं। इसी प्रकार जब हम लड़कियों की बात करते हैं, अगर हम सब लड़कियों की बात करें प्राथमिक स्तर पर तो उनतीस प्रतिशत लड़कियां और माध्यमिक स्तर पर तिरपन प्रतिशत लड़कियां और उच्च माध्यमिक स्तर पर पैंसठ प्रतिशत लड़कियां स्कूल छोड़ देती हैं। लेकिन जब लड़कियों की बात अनुसूचित जाति की लड़कियां या अनुसूचित जनजाति की लड़कियों की बात करते हैं, प्राथमिक स्तर पर अनुसूचित जाति की 36 प्रतिशत लड़कियां, माध्यमिक स्तर पर बासठ प्रतिशत और उच्च माध्यमिक स्तर पर छिहत्तर प्रतिशत, जबकि अनुसूचित जनजाति की प्राथमिक स्तर पर उनचास प्रतिशत, माध्यमिक स्तर पर इकहत्तर प्रतिशत और उच्च माध्यमिक स्तर पर इक्यासी प्रतिशत लड़कियां स्कूल छोड़ देती हैं। आपने ऊपर की दी गई तालिका में इस बात पर ध्यान दिया होगा कि सब लड़कियों की श्रेणी की तुलना में अनुसूचित जाति और जनजाति की लड़कियों की स्कूल छोड़ने की दर अधिक है। इसका अर्थ यह हुआ कि दलित व आदिवासी पृष्ठभूमि की लड़कियों के स्कूल में रहने की संभावना कम रहती है। वर्ष 2001 की जनगणना से यह भी पता चलता है कि दलित और आदिवासी लड़कियों की अपेक्षा मुस्लिम लड़कियों की प्राथमिक शिक्षा पूरी करने की संभावना और भी कम रहती है। मुस्लिम लड़कियाँ स्कूल में लगभग तीन वर्ष रह पाती हैं, जबकि अन्य समुदायों की लड़कियाँ स्कूल में चार वर्ष का समय बिता पा रही हैं। तो अगर हम इस तालिका के आधार पर निष्कर्ष निकालें या बाद में जो हमने बात की उसके आधार पर अगर हम बात करें तो हम ये देखते हैं कि देश के दलित वर्ग, आदिवासी वर्ग और जो मुस्लिम वर्ग के बच्चे हैं वो बीच में ही स्कूल छोड़ देते हैं। आखिर इसके क्या कारण हैं? इनके पीछे बहुत से कारण हैं जिसकी वजह से ये बच्चे अपना जो विद्यालय है या पढ़ाई के उच्च स्तर तक पहुँचने से पहले ही अपना स्कूल या विद्यालय छोड़ देते हैं। अगर हम बात करें पहली, देश के अनेक भागों में, विशेषकर ग्रामीण और गरीब क्षेत्रों में नियमित रूप से पढ़ाने के लिए ना उचित स्कूल हैं, ना ही शिक्षक। और अगर अगली बात करें, यदि विद्यालय घर के पास ना हो और आने ले जाने के लिए किसी साधन जैसे बस या वैन आदि की व्यवस्था ना हो तो अभिभावक लड़कियों को स्कूल नहीं भेजना चाहते। इसके साथ ही कुछ परिवार अत्यंत निर्धन होते हैं और अपने सब बच्चों को पढ़ाने का खर्चा नहीं उठा पाते हैं। ऐसी स्थिति में लड़कों को प्राथमिकता मिल सकती है और लड़कियाँ घर पे ही रह जाती हैं। एक कारण और भी है जिसकी वजह से बच्चे स्कूल छोड़ते हैं। बहुत से बच्चे इसलिए भी स्कूल छोड़ देते हैं क्योंकि उनके साथ उनके शिक्षक और सहपाठी भेदभाव करते हैं। जैसा कि आपने पिछले अध्याय में देखा था कि ओम प्रकाश वाल्मीकि को अपने कक्षा में सबसे पीछे बैठना पड़ता था और जो सहपाठी और जो उसके शिक्षक थे उसके साथ भेदभाव करते थे। आइए अब हम महिला आंदोलन की बात करते हैं। हम देख रहे हैं कि आजकल जो लड़कियाँ हैं बहुत बड़े स्तर पर विद्यालय में जा रही हैं और महाविद्यालयों में भी जा रही हैं। और इसके साथ ही अगर हम दूसरी बातें देखें कि कानूनी जो कार्रवाई की गई है महिलाओं के हितों के लिए, वो भी अब ज़्यादा हुई है, जिसकी वजह से महिलाएँ अपने आप को सुरक्षित समझती हैं। पहले क्या होता था, उनके खिलाफ हिंसा होती थी, लेकिन अब उस, उससे संबंधित कानून भी बन गए हैं और जिससे महिलाओं को हिंसा से मुक्त किया जा रहा है। इसी के साथ स्वास्थ्य संबंधी महिलाओं का जो स्वास्थ्य है उसके बारे में भी कई चीज़ें हो रही हैं और महिलाएँ अब खास करके जो गर्भवती महिलाएँ हैं वो अपने आप को सुरक्षित महसूस कर रही हैं। ये परिवर्तन अपने आप नहीं आए हैं। औरतों ने व्यक्तिगत स्तर पर और आपस में मिलकर इन परिवर्तनों के लिए संघर्ष किए हैं। इन संघर्षों को महिला आंदोलन कहा जाता है। देश के विभिन्न भागों से कई औरतें और कई महिला संगठन इस आंदोलन के हिस्से हैं। कई पुरुष भी महिला आंदोलन का समर्थन करते हैं। इस आंदोलन में जुटे लोगों की मेहनत, निष्ठा और उनकी विशेषताएँ इसे एक बहुत ही जीवंत आंदोलन बनाती हैं। इसमें चेतना जागृत करने, भेदभावों का मुकाबला करने और न्याय हासिल करने के लिए भिन्न-भिन्न रणनीतियों का उपयोग किया गया है। इनकी कुछ झलकियाँ आप यहाँ देख सकते हैं। इन झलकियों में अगर हम बात करें तो पहला है अभियान, यानी प्रचार प्रसार करना, और इन अभियानों के कारण कई कानून भी बने हैं। अब 2005 में घरेलू हिंसा कानून बना जो 2006 में लागू हुआ। अब इसके तहत क्या हुआ कि जो घर में रहने वाली महिलाओं के साथ शारीरिक और मानसिक शोषण किया जाता था, अब वो बंद हो गया है। इसी तरह महिला आंदोलन के अभियानों के कारण उन्नीस सौ सतानवे में सर्वोच्च न्यायालय ने कार्य के स्थान पर और शैक्षणिक संस्थानों में महिलाओं के साथ होने वाली यौन प्रताड़ना से उन्हें सुरक्षा प्रदान करने के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। एक और उदाहरण देखें तो 1980 के दशक में देश भर के महिला संगठनों ने दहेज हत्याओं के खिलाफ आवाज़ उठाई। नवविवाहित युवतियों को उनके पति और ससुराल के लोगों द्वारा दहेज के लालच में मौत के घाट उतार दिया जाता था। महिला संगठनों ने इस बात की कड़ी आलोचना की कि कानून अपराधियों का कुछ नहीं कर पा रही है।
इस मुद्दे पर कानून अपराधियों का कुछ नहीं कर पा रहा है। इस मुद्दे पर महिलाएँ सड़कों पर निकल आई। उन्होंने अदालत के दरवाजे खटखटाए और आपस में अनुभव व जानकारियों का आदान प्रदान किया। अंततः यह समाज का एक बड़ा सार्वजनिक मुद्दा बन गया और अखबारों में छाने लगा। दहेज से संबंधित कानून को बदला गया ताकि दहेज मांगने वाले परिवारों को दंडित किया जा सके। यहाँ तस्वीर में आप देख रहे हैं एक महिला सत्या रानी। ये महिला आंदोलनों की एक सक्रिय सदस्य है। दहेज के लिए मार दी गई अपनी बेटी के मामले में न्याय मांगने के लिए लड़े गए लंबे मुकदमे की कानूनी फाइलों से घिरी हुई सर्वोच्च न्यायालय की सीढ़ियों पर बैठी है। इसी प्रकार जागरूकता बढ़ाना भी इस आंदोलन का एक हिस्सा है। महिलाओं के जो अधिकार हैं, लोगों को उनके प्रति जागरूक किया जा रहा है और इसके लिए गीत गाए जा रहे हैं, गलियों में, सड़कों पर जाकर के नुक्कड़ नाटक खेले जा रहे हैं और जनसभाएं की जा रही हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जो महिलाओं के अधिकार हैं उसके बारे में ज़्यादा जानकारी प्राप्त हो, ताकि उस जानकारी के बल पर एक बड़ा आंदोलन और चल सके। और इसी प्रकार विरोध करना भी एक इसी कड़ी का ही काम है जो औरतों के अधिकारों से जुड़ा हुआ है। क्या होता है जब महिलाओं के हितों का उल्लंघन होता है, जैसे किसी कानून अथवा नीति द्वारा, तो महिला आंदोलन ऐसे उल्लंघनों के खिलाफ आवाज़ उठाता है। लोगों का ध्यान खींचने के लिए रैलियां, प्रदर्शन आदि बहुत असरकारक तरीके हैं जिसके जरिए विरोध व्यक्त किया जाता है ताकि महिलाओं के जो अहित की बात की गई है उसको वापस लिया जाए। और इसी तरह महिलाओं के साथ बंधुत्व व्यक्त करना भी इसी कड़ी का एक हिस्सा है। ये भी महिलाओं के अधिकारों के साथ जुड़ा होता है। बीच-बीच में कई लोग, जिसमें पुरुष भी होते हैं, महिलाएं भी होती हैं, वो आपस में एक जगह बैठते हैं, या तो किसी जो पुरानी घटना है उसको व्यक्त करने के लिए या फिर महिलाओं के अधिकारों की बात करने के लिए उनके साथ जुड़े होते हैं और इस प्रकार महिलाओं के आंदोलन को गति प्रदान करते हैं ताकि जो महिलाओं के अधिकार हैं उन्हें समय-समय पर मिल सकें। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि 8 मार्च को, पता है आपको कि 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है और यहाँ पर दुनिया भर की औरतें अपने संघर्षों को ताज़ा करने और जश्न मनाने के लिए इकट्ठी होती हैं, जैसा कि आप तस्वीर में देख रहे हैं। इसी तरह हर साल 14 अगस्त को वाघा में भारत पाकिस्तान की सीमा पर हजारों लोग इकट्ठा होते हैं और एक सांस्कृतिक सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित करते हैं। ऊपर की तस्वीर में भारत और पाकिस्तान के लोगों के बीच बंधुत्व प्रदर्शन करते हुए औरतें जलती हुई मोमबत्तियां उठा रही हैं। तो इस प्रकार हमने देखा कि महिलाओं के अधिकारों के लिए ये जो महिला आंदोलन चला है, किस प्रकार उसने एक अपनी एक अलग ही पहचान बना ली है और एक गति भी पकड़ी हुई है। तो बच्चों, इस अध्याय के दूसरे भाग में हमने ये देखा कि किस प्रकार वर्तमान में शिक्षा और विद्यालय का स्तर क्या है और महिलाओं के अधिकारों के लिए जो आंदोलन चलाए जा रहे हैं वो किस रूप में हैं। तो इसी के साथ हमारा ये जो अध्याय है अभी समाप्त होता है, लेकिन इसके माध्यम से आपने क्या जाना, क्या समझा, क्या पढ़ा, आइए उसको कुछ हम प्रश्न उत्तर के माध्यम से जानने का प्रयास करें। पहले हम बहुविकल्पी प्रश्न करेंगे। प्रश्न नंबर एक, भारत में जनगणना कितने वर्षों के बाद की जाती है? विकल्प हैं 20 वर्षों, 5 वर्षों, 10 वर्षों, 15 वर्षों। बिल्कुल सही, भारत में जनगणना 10 साल के बाद की जाती है। प्रश्न नंबर दो 2011 की जनगणना के अनुसार कितनी प्रतिशत महिलाएं पढ़ी लिखी हैं? विकल्प हैं पचहत्तर प्रतिशत, पैंसठ प्रतिशत, सत्तर प्रतिशत, साठ प्रतिशत। बिल्कुल सही, पैंसठ प्रतिशत। प्रश्न नंबर तीन, निम्न में से कौन से वर्ग के अधिकतर बच्चे स्कूल की पढ़ाई बीच में ही छोड़ देते हैं? विकल्प हैं दलित, आदिवासी, मुस्लिम, ये सभी। बिल्कुल ये सभी, इसका जो उत्तर है ये सभी, क्योंकि दलित, आदिवासी और मुस्लिम ये तीनों वर्गों के बच्चे बीच में ही अपनी पढ़ाई ज़्यादातर छोड़ देते हैं। प्रश्न नंबर चार, घरेलू हिंसा कानून कब लागू हुआ? विकल्प हैं 2004, 2005, 2006, 2007। बिल्कुल सही, 2006। बेशक ये 2005 में बना था, लेकिन लागू 2006 में हुआ। प्रश्न नंबर पाँच, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? 10 मार्च, 11 मार्च, 7 मार्च, 8 मार्च। बिल्कुल सही, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को मनाया जाता है। अब हम लघु उत्तरात्मक प्रश्न करेंगे।
प्रश्न नंबर एक, महिलाओं द्वारा आंदोलन क्यों चलाए गए? उत्तर, महिलाओं की मांग रही है कि उन्हें पुरुषों के समान अधिकार प्राप्त हों, साथ ही महिला सुरक्षा से संबंधित कानूनों में बदलाव किया जाए। प्रश्न नंबर दो, यौन प्रताड़ना से आप क्या समझते हैं? उत्तर, औरत की इच्छा के विरुद्ध उसके साथ यौन से जुड़ी शारीरिक व मौखिक हरकतें करना यौन प्रताड़ना है। प्रश्न नंबर तीन, महिला आंदोलन और औरतों के अधिकारों के लिए समाज में जागरूकता किन माध्यमों से फैलाई जा रही है? उत्तर, गीतों, नुक्कड़ नाटकों और जनसभाओं के माध्यम से जागरूकता फैलाई जा रही है। अब हम एक दीर्घ उत्तरात्मक प्रश्न करेंगे। प्रश्न, दलित, आदिवासी और मुस्लिम वर्ग के बच्चों के स्कूल छोड़ देने के प्रमुख कारण कौन-कौन से हैं? उत्तर, ये कारण निम्नलिखित हैं। गरीब क्षेत्रों में स्कूलों की कमी है, जिसकी वजह से बच्चे स्कूल बीच में छोड़ देते हैं। साथ ही इन स्कूलों में शिक्षकों की भी कमी है, जिसकी वजह से बच्चे स्कूल को बीच में ही छोड़ देते हैं। इसके साथ ही बच्चों को ले जाने और छोड़ने की व्यवस्था अर्थात परिवहन का अभाव है, जिसकी वजह से बच्चे स्कूल नहीं जाते और स्कूल बीच में ही छोड़ देते हैं। इसके साथ ही माता-पिता का निर्धन होना, क्योंकि कई बच्चों के माता-पिता बहुत गरीब होते हैं, वे अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेज सकते। और इसके साथ ही ये भी है कि कई बार स्कूल में दलित, आदिवासी और मुस्लिम वर्ग के बच्चों के साथ भेदभाव किया जाता है शिक्षकों और सहपाठियों के द्वारा, जिसकी वजह से बच्चे बीच में ही स्कूल छोड़ देते हैं। तो बच्चों, इसी के साथ हमारा ये अध्याय समाप्त हुआ। उम्मीद है कि आपको अच्छी तरह से समझ आया होगा। इसी के साथ आपका धन्यवाद।